टीडीएस क्लासेस में स्वागत है आपका। इस वीडियो में आज हम लोग बंगाल के गवर्नर, बंगाल के गर्वनर-जनरल, भारत के गर्वनर-जनरल और भारत के वायसराय, इनके बारे में पूरे डिटेल से जानेंगे। ठीक है कि बंगाल के जो गवर्नर थे वो किस एक्ट के माध्यम से, है ना, उस गवर्नर को गर्वनर-जनरल बना दिया गया। ठीक है, और बंगाल के जो गर्वनर-जनरल जनरल थे उसको किस एक्ट के माध्यम से भारत का गर्वनर-जनरल बना दिया गया। ठीक है, और किस एक्ट के माध्यम से जो भारत के गर्वनर-जनरल थे ना, उसके जगह पे या उसको भारत का वायसराय बना दिया गया। ठीक है, और जानेंगे कि बंगाल के प्रथम गवर्नर कौन थे, है ना, और अंतिम गवर्नर कौन थे। फिर उसके बाद हम लोग जानेंगे कि बंगाल के प्रथम, है ना, गर्वनर-जनरल कौन थे, है ना, और अंतिम गर्वनर-जनरल कौन थे। ठीक है, और इसके बाद हम लोग जानेंगे कि भारत के प्रथम गर्वनर-जनरल कौन है, कौन थे, ठीक है, और अंतिम गर्वनर-जनरल कौन थे। ठीक है, उसके बाद जानेंगे कि भारत के प्रथम गर्वनर-जनरल कौन है, कौन थे और अंतिम कौन थे। ठीक है, फिर उसके बाद जानेंगे वायसराय, ठीक, और फिर उसके बाद जानेंगे स्वतंत्र भारत के, है ना, वायसराय कौन थे या प्रथम और अंतिम, है ना, गर्वनर-जनरल कौन थे। ठीक है, प्रथम और अंतिम क्यों, इस सब के बारे में हम आगे जानेंगे। ठीक है, चलिए, तो इस वीडियो में हम लोग सिर्फ प्रथम और अंतिम जो गर्वनर-जनरल है या गवर्नर है या वायसराय, इसके बारे में जानेंगे। ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में हम लोग बंगाल के जितने भी गवर्नर हैं वो क्या-क्या काम किए, कौन सा एक्ट लाए, है ना, कौन सा अधिनियम लाए, वो अपने जीवन काल में या वो अपने कह सकते हैं कि जो पद के जो काल थे, जितने काल तक थे, उस काल में वो क्या-क्या किए, उन सारे को जानेंगे। ठीक है, पर इस वीडियो में हम लोग सिर्फ प्रथम को जानेंगे और अंतिम को जानेंगे। ठीक है, चलिए तो हम लोग जान लेते हैं कि बंगाल के जो गवर्नर थे, है ना, उसको 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के माध्यम से, है ना, बंगाल के गवर्नर जो थे उसको क्या कर दिया गया, बंगाल का गर्वनर-जनरल बना दिया गया। ठीक है, पद थोड़ा सा हाई, ऊंच ऊंचा पद हो गया। ठीक है, बंगाल के जो गवर्नर थे, है ना, उसको क्या कर दिया गया, मतलब कह नहीं कह सकते ना, पद स्थानांतरण हो गया या कह सकते हैं कि प्रमोशन हो गया। ठीक है, तो कह सकते हैं कि जो बंगाल के गवर्नर थे उसको बना दिया गया बंगाल के गर्वनर-जनरल। ठीक है, सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट के माध्यम से बंगाल के गवर्नर को बंगाल के गर्वनर-जनरल बना दिया गया। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। 1833 के चार्टर्ड एक्ट के माध्यम से बंगाल के जो गर्वनर-जनरल थे ना, उनको भारत के गर्वनर-जनरल बना दिया गया। ठीक है, चलिए मतलब समझ में आ गई होगी कि जो भारत, जो बंगाल के गवर्नर थे वो 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के माध्यम से वो बंगाल का ही गर्वनर-जनरल बन गया, ठीक है। अब तो बंगाल का गर्वनर-जनरल बन गया ना, तो फिर 1833 के चार्टर एक्ट के माध्यम से वो जो बंगाल का गर्वनर-जनरल था ना, वो अब वही भारत का गर्वनर-जनरल बन गया, ठीक है। फिर इसके बाद क्या है कि जो भारत के गर्वनर-जनरल थे ना, वो अब क्या हो गए, वायसराय बन गए। क्या बन गए, वायसराय बन गए, ठीक है। तो अठारह सौ अंठावन के एक्ट के माध्यम से भारत के जो गर्वनर-जनरल थे ना, वो भारत का वायसराय बन गया, ठीक है, उसको भारत का वायसराय बना दिया गया, ठीक है। चलिए, तो ये हम लोग नोट के माध्यम से या जो प्रथम है तो बंगाल के जो प्रथम कह सकते हैं या भारत के जो प्रथम गर्वनर, गर्वनर-जनरल और वायसराय है, इनको जान लेते हैं, ठीक है। यहाँ से एकदम ज़रूरी है कि मतलब हर दफ़ा एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं, एक न एक सवाल यहाँ से ज़रूर पूछे जाते हैं, ठीक है। इस गवर्नर, गर्वनर-जनरल या वायसराय से एक न एक सवाल ज़रूर पूछे जाते हैं एग्ज़ाम में, ठीक है। चलिए, तो हम लोग जान लेते हैं कि बंगाल का प्रथम गवर्नर कौन थे, तो लॉर्ड क्लाइव थे, ठीक है। तो एग्जाम में पूछा जा सकता है कि बंगाल का जो गवर्नर, सबसे पहला जो गवर्नर कौन बना था या कौन था, तो लॉर्ड क्लाइव था, लॉर्ड क्लाइव था, ठीक है। चलिए, फिर इसके बाद बहुत सारे गवर्नर बने बंगाल के, लेकिन हम लोग अंतिम जान लेते हैं जो एग्जाम में पूछा जाता है। एग्जाम में पूछे तो सारे जाएंगे कि प्रथम गवर्नर जो थे वो क्या-क्या किए, उनसे भी सवाल बनेंगे, है ना, तो उनसे भी सवाल एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है। लेकिन अभी सिंपल सा यहाँ से भी एक सवाल पूछा जा सकता है कि जो बंगाल के प्रथम गवर्नर थे उनका नाम बताइए, और ऑप्शन में दे दिया जाएगा बहुत सारे, है ना। तो हम लोग याद कर लेंगे कि बंगाल के जो प्रथम गवर्नर बने थे वो लॉर्ड क्लाइव बने थे, ठीक है। चलिए, और ये लॉर्ड क्लाइव जो है वो अपने जीवन में कह सकते हैं कि दो बार बंगाल के गवर्नर बने थे, ठीक है। चलिए, फिर उसके बाद एग्जाम में यह पूछा जा सकता, जा सकता है कि बंगाल के जो अंतिम गवर्नर कौन थे, मतलब जो 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के माध्यम से जो गवर्नर था उसके पद को क्या कर दिया गया, बंगाल के गर्वनर-जनरल के पद के रूप में, अ, नियुक्त कर दिया गया था या बना दिया गया था, है ना। तो अंतिम बार कौन जो गवर्नर बने रहे बंगाल के, कौन थे, तो वो वारेन हेस्टिंग थे, ठीक है। ये बंगाल के अंतिम गवर्नर थे, ठीक है। चलिए, फिर एग्जाम में पूछा जा सकता है कि बंगाल का प्रथम गर्वनर-जनरल कौन थे, मतलब 1873 के रेगुलेटिंग एक्ट के माध्यम से बंगाल के जो जनरल, अ, बंगाल के जो गवर्नर थे उनको बंगाल का गर्वनर-जनरल बना दिया गया था। तो कौन प्रथम, सबसे फर्स्ट दफ़ा कौन बने थे, तो वही वारेन हेस्टिंग्स बने थे, जो बंगाल का अंतिम गवर्नर था। उसी के समय में यह आया था एक्ट आया था, इसीलिए ये बंगाल का प्रथम गर्वनर जनरल कौन बने? तो वारेन हेस्टिंग्स बने। ठीक है, फिर एग्जाम में पूछा जा सकता है कि बंगाल का अंतिम गर्वनर जनरल कौन बना, कौन था, है ना? तो बंगाल का अंतिम गर्वनर जनरल विलियम बेंटिंक था। ठीक है, तो ये एग्जाम में पूछा जा सकता है कि बंगाल का अंतिम गर्वनर जनरल कौन था, तो विलियम बेंटिंक था। ठीक है, फिर एग्जाम में पूछा जा सकता है कि बंगाल का, बंगाल का, है ना, एग्जाम में पूछा जा सकता है कि भारत का प्रथम गर्वनर जनरल कौन था। ठीक है, क्या पूछा जा सकता है कि भारत का प्रथम गर्वनर जनरल कौन था, तो वो कौन थे? विलियम बेंटिंक थे। ठीक है, फिर एग्जाम में पूछा जा सकता है कि भारत का, है ना, अंतिम गर्वनर जनरल कौन थे, भारत का। ठीक है, सवाल यहाँ से सुनिएगा। ठीक है, पहला सवाल क्या था उस वक्त कि बंगाल का अंतिम गर्वनर जनरल कौन था, तो विलियम बेंटिंक, बंगाल का अंतिम था। ठीक है, और ये क्या है, भारत का अंतिम गर्वनर जनरल लॉर्ड कैनिंग है। ठीक है, चलिए, लॉर्ड कैनिंग था। ठीक है, चलिए, फिर यहाँ पूछा जा सकता है कि भारत का प्रथम वायसराय, बताया, बता चुके हैं ना कि अठारह सौ अंठावन के एक्ट के माध्यम से भारत के गर्वनर जनरल को भारत का वायसराय बना दिया गया है, है ना। तो प्रथम वायसराय कौन बने, तो वही लॉर्ड कैनिंग बने, जो भारत का अंतिम गर्वनर जनरल था। ठीक है, यही क्या हुआ कि यही है ना भारत के प्रथम वायसराय बन गए, भारत का प्रथम वायसराय लॉर्ड कैनिंग। ठीक है, उसी प्रकार भारत का अंतिम वायसराय कौन थे? भारत का अंतिम वायसराय मतलब इसके बाद कोई भी वायसराय नहीं बना, है ना, हम लोग स्वतंत्र हो गए पूरी तरह से। उसके बाद क्या हुआ, है ना, राष्ट्रपति का शासन आ गया, राष्ट्रपति बने, प्रधानमंत्री बने, है ना। चलिए, तो भारत का अंतिम वायसराय कौन बना, तो लॉर्ड माउंटबेटन बने, बने थे। ठीक है, तो यहाँ से एग्जाम में पूछा जा सकता है, इसको हर हाल में याद कर लीजिएगा कि भारत का प्रथम वायसराय कौन थे, लॉर्ड कैनिंग थे। भारत का अंतिम वायसराय कौन थे, लॉर्ड माउंटबेटन थे। ठीक है, चलिए, स्वतंत्र भारत के जब देश पूरी तरह से, मतलब जब देश आज़ाद हो गया था, है ना, है ना, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को जब देश आज़ाद हो गया था, है ना, तो स्वतंत्र भारत के प्रथम अंग्रेज गर्वनर जनरल, है ना, प्रथम अंग्रेज, अंग्रेज स्वतंत्र जब देश आज़ाद हो गया था तब भारत के प्रथम गवर्नर, प्रथम गर्वनर जनरल अंग्रेज, अंग्रेज मतलब कोई अंग्रेज व्यक्ति कौन थे, तो वही लॉर्ड माउंटबेटन थे। ठीक है, चलिए, और स्वतंत्र भारत के प्रथम और अंतिम, इसके बाद ये गर्वनर जनरल का पद समाप्त हो गया था ना, तो स्वतंत्र भारत के प्रथम और अंतिम भारतीय गर्वनर जनरल कौन थे, तो सी राजगोपालचारी बने थे। ठीक है, राजगोपालचारी बने थे। ठीक है, चलिए, तो इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करती है वीडियो अच्छी तरह से पूरे समझ में आ गई होगी कि प्रथम और अंतिम कौन थे और बंगाल के गवर्नर थे, उसको क्या कर दिया गया कि सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट के माध्यम से उसको बंगाल का गर्वनर जनरल बना दिया गया। ठीक है, उसके बाद क्या है कि 1833 के चार्टर्ड एक्ट के माध्यम से बंगाल के जो गर्वनर जनरल थे उनको भारत का गर्वनर जनरल बना दिया गया। ठीक है, उसके बाद अठारह सौ अंठावन के एक्ट के माध्यम से भारत का गर्वनर जनरल जो थे वो भारत का वायसराय बन गया, ठीक है। यहाँ, यहाँ से तीन महत्वपूर्ण सवाल बन गए। फिर उसके बाद हम लोग ये जाने कि भारत के, सॉरी, बंगाल के गवर्नर कौन है, प्रथम कौन है और अंतिम कौन है। उसके बाद बंगाल का प्रथम गर्वनर जनरल कौन है और अंतिम गर्वनर जनरल कौन है, ये जाने। फिर उसके बाद हम लोग जाने कि भारत का गर्वनर जनरल कौन है और अंतिम गर्वनर जनरल कौन है। फिर उसके बाद भारत का प्रथम और अंतिम वायसराय के बारे में जाने। उसके बाद स्वतंत्र भारत के अंग्रेज गर्वनर जनरल और स्वतंत्र भारत के भारतीय प्रथम और अंतिम गर्वनर जनरल कौन थे, ये जाने, ठीक है। उम्मीद करते हैं ये आपको पूरी पूरी अच्छी तरह से समझ में आ गई होगी। नेक्स्ट वीडियो में या आगे हम लोग जानेंगे कि बंगाल के जो गवर्नर, प्रथम गवर्नर जो बने हुए थे लॉर्ड क्लाइव थे, तो वो क्या-क्या काम किए, है ना, वो अपने जीवन काल में क्या-क्या काम किए, है ना, इनके बारे में जानेंगे, ठीक है। जैसे थोड़ी सा भी जान लेते हैं, है ना, कि लॉर्ड क्लाइव जो थे वो सत्रह सौ सत्तावन से सत्रह सौ साठ बने, साठ तक वो भारत, बंगाल गवर्नर है। फिर इसके बाद वो फिर बीच में नहीं बन पाए थे। फिर इसके बाद वो सत्रह सौ पैंसठ से सत्रह सौ सड़सठ तक ये बंगाल का गवर्नर थे, ठीक है। ये भारत का, ये सॉरी, ये बंगाल का प्रथम गवर्नर कह सकते थे। या दो बार बंगाल का गवर्नर बने थे। सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी के युद्ध के युद्ध में ये भाग लिए थे और सत्रह सौ पैंसठ में इसने इलाहाबाद की संधि भी की थी, ठीक है। तो ये हम लोग जान गए पूरी डिटेल से और आगे हम लोग अच्छी तरह से पूरे जानेंगे। उम्मीद करते हैं वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी होगी तो इस वीडियो को लाइक कर दे, शेयर कर दे और साथ ही, है ना, इस चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल भी बजा दे ताकि ऐसा ही वीडियो आपको मिलते सक, मिल सके सही समय पे, ठीक है। Thank you so much for watching this video.